हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत है आपका Best Care Of Pregnancy में, जहां हम बातें करते हैं प्रेगनेंसी से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स की, उनके सॉल्यूशंस की और साथ ही मैं भी अपने प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स, आप सब्सक्राइबर्स में से बहुत सारी बहनों के हमारे कमेंट्स आते हैं कि मैम हमारी प्रेगनेंसी को छः वीक हो गए हैं, आठ वीक हो गए हैं, दस वीक हो गए हैं और अभी तक हमारे बच्चे की Heartbeat नहीं आई है। बहुत वो परेशान होती हैं। आज के टाइम में एक तो प्रेग्नेंट होना मुश्किल है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया है प्रेगनेंसी कंसीव करना ही, और उसमें भी अगर कंसीव हो जाए और बच्चे की Heartbeat ना आए तो वो बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है। और फिर जब डॉक्टर भी आठ से नौ वीक्स तक ही वेट करते हैं, उसके बाद फिर वो बच्चे को अबॉर्ट करने की सलाह देते हैं। तो मुझे पता है बहुत ज़्यादा पेनफुल है और बहुत सारे कमेंट्स आप लोगों के इससे रिलेटेड आते हैं कि वी, इतने वीक्स हो गए हैं, टू मंथ हो गए हैं, ढाई महीने हो गए और अभी तक Heartbeat नहीं आई है। तो आज के इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी ज़रूरी बातें आपको बताना चाहूँगी, कुछ ऐसी ज़रूरी एडवाइस देना चाहूँगी कि अगर आपकी प्रेगनेंसी अभी जस्ट कंसीव हुई है या फिर अभी आप कंसीव करने की सोच भी रही हैं तो भी आप इन बातों का ध्यान रखिए। जो लोग ये चीज़ें फेस कर रहे हैं कि उनकी प्रेगनेंसी है और अभी उनके बच्चे की Heartbeat नहीं आई है, तो वो तो पेनफुल है ही उनके लिए, वो तो स्ट्रगल कर ही रहे हैं, वो तो चाह रहे हैं कि उनके बच्चे की Heartbeat आ जाए। लेकिन अगर अभी आप प्रेगनेंसी कंसीव करने की सोच रही हैं तो जो हिदायत मैं आपको देने जा रही हूँ उसे आप अभी से ही फॉलो करना शुरू कर दीजिए, ताकि आपको इस प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े कि बच्चा कंसीव हो गया है, प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है लेकिन Heartbeat नहीं आई है। तो ये सभी के लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो है जो अभी प्रेग्नेंट होना चाह रही हैं और जो ऑलरेडी प्रेग्नेंट है और बच्चे की Heartbeat नहीं आई है। तो वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, जो एडवाइस मैं आपको दे रही हूँ उसे प्लीज़ फॉलो भी ज़रूर करिएगा। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और Best Care Of Pregnancy को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। जो Heartbeat आने का जो एक नेचुरल वे होता है वो छः हफ्ते के बाद कभी भी आ सकती है। मैक्सिमम जो Heartbeat आती हैं वो छः से आठ हफ्ते के बीच में आ जाती हैं, जो डॉक्टर्स के भी अकॉर्डिंग है और नेचुरली भी छः से आठ हफ्ते के बीच में Heartbeat बच्चों की आ जाती है। कई बार कुछ ऐसे भी केसेस होते हैं जिसमें आठ हफ्ते के बाद भी Heartbeat आती है, जैसे कि नौवें हफ्ते में, दसवें हफ्ते में Heartbeat आती है। कुछ कम कम मात्रा में ही ऐसे केसेस होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे केसेस ऐसे भी होते हैं। दस हफ्ते के बाद Heartbeat आना बहुत मुश्किल है, क्योंकि कुछ मेरे पास ऐसे भी कमेंट्स आए थे कि हमारे प्रेगनेंसी को दस हफ्ते हो गए हैं, अब हम क्या करें, कैसे Heartbeat आएगी। तो अगर दस हफ्ते हो गए हैं तो दस हफ्ते का मतलब है कि आपकी प्रेगनेंसी को ढाई महीना हो चुका है। अगर ढाई महीने में Heartbeat नहीं आई है तो इसका मतलब कि अब बच्चे की Heartbeat अनफॉर्चुनेटली अब नहीं आएगी। फिर डॉक्टर उसको अबॉर्ट ही करते हैं, वो डीएनसी ही करते हैं।
अब ज़रूरी सलाह जो आपको क्या ध्यान रखनी है, पहली बात तो मैं ये बता दूँ, अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हैं तो मैं ये कह दूं कि आप दो महीने तीन महीने पहले से ही फॉलिक एसिड लेना शुरू कर दीजिए। फॉलिक एसिड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है बच्चे की Heartbeat के लिए। अगर आप जस्ट प्रेग्नेंट भी हुई हैं तो आप फॉलिक एसिड बिना बेझिझक खाना शुरू कर दीजिए। Daily five M G M G की वन टैबलेट डेली एक टाइम आपको लेनी है आफ्टर ब्रेकफास्ट। खाना शुरू कर दीजिए। फोलिक एसिड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है बच्चे की Heartbeat लाने के लिए, मिसकैरेज से बचाने के लिए और बच्चे में किसी तरह की जन्मजात बीमारी को रोकने के लिए। जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं उन्हें भी फॉलिक एसिड ज़रूर खाना चाहिए। आपको डॉक्टर ने सलाह नहीं दी है फिर भी आप खाइए। फॉलिक एसिड तो वैसे भी पूरी प्रेगनेंसी में थर्ड मंथ से चलती ही है डिलीवरी तक, वो कोई ऐसी दवाई नहीं है, वो सप्लीमेंट है जो आपके और आपके बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है। तो प्रेगनेंसी के स्टार्टिंग से ही और प्रेगनेंसी के दो तीन महीने पहले से ही फॉलिक एसिड खाना शुरू कर दीजिए। इसके अलावा फर्टिलिटी योगा होते हैं कुछ, जिसका चैनल पे वीडियो है, आप फर्टिलिटी योगा ज़रूर करिए, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं बच्चे की, जब बच्चा कंसीव हो जाता है तो उसके डेवलपमेंट के लिए, उसके अच्छी ग्रोथ के लिए। इसके अलावा मैंने ऑलरेडी चैनल पे एक वीडियो अपलोड किया था कि अगर बच्चे की Heartbeat नहीं आई है तो ये योगासन करें, उसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में दे दूँगी। वो जो मैंने उसमें आपको बताया है योगासन, जो प्राणायाम मैंने उसमें आपको बताया है उस वीडियो में, आप उसको करिए, डेफिनेटली उससे बच्चे की Heartbeat आ जाती है। लेकिन उसको आपको प्रेग्नेंट होते ही शुरू कर देना है। अभी अगर आपके फाइव वीक्स सिक्स वीक्स हुए हैं तो भी आप शुरू कर सकती हैं उसको। डेली आपको पाँच से दस मिनट तक उस जो प्राणायाम मैंने उस वीडियो में आपको बताया है उसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में दे दूँगी, आप उसको ध्यान से वीडियो सुनिए, जो मैंने उसमें बताया है जैसा करने को आप बिल्कुल वैसा करिए। तो इससे क्या है कि बच्चे की Heartbeat आने के चांसेस होते हैं। तीसरी जो सावधानी आपको रखनी है कि जब आप अल्ट्रासाउंड करवाने जाती हैं बच्चे की Heartbeat के लिए, तो अगर आप एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड करवाने जा रही हैं तो क्योंकि जब बच्चा कंसीव हुआ होता है तो वो बहुत छोटा सा होता है, मतलब कि वो सरसों के दाने के समान जितना होता है। छः वीक, सात वीक, आठ वीक का बच्चा बहुत छोटा सा होता है। तो जब आप अल्ट्रासाउंड कराने जा रही हैं तो आप खूब सारा पानी पी करके जाइए अल्ट्रासाउंड करवाने, क्योंकि इतना छोटे बच्चे का जब एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड होता है तो कई बार उसमें डॉक्टर पकड़ नहीं पाते हैं, बच्चे को सैक दिखता है उन्हें, कई बार बच्चा नहीं दिख रहा, कई बार उन्हें Heartbeat ही नहीं मिल रही है। तो या तो आप खूब सारा पानी पी के जाइए ताकि अच्छे से आपका अल्ट्रासाउंड हो सके। और दूसरी बात मैं यही कहूँगी ये कि या तो फिर आप ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड करवाइए। जो ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड होता है उसमें डायरेक्ट आपके वेजाइना के थ्रू डॉक्टर के पास एक इंस्ट्रूमेंट होता है, वो इंसर्ट करते हैं, जिससे सीधे सीधे यूट्रस में जा कर के आपके बच्चे की Heartbeat और बच्चे का जिस सैक के अंदर बच्चा रह रहा है वो और बच्चे की लोकेशन सब कुछ क्लियरली अल्ट्रासाउंड मशीन पे आ जाता है। लेकिन जब एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड होता है तो उसमें शुरुआत में कई बार दिक्कत होती है, बच्चा नहीं मिल रहा है, सैक नहीं दिख रहा है या Heartbeat नहीं मिल रही है। कई बार ऐसी डॉक्टर्स जब अल्ट्रासाउंड करते हैं तो उन्हें मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो जाती है, इसलिए वो कह देते हैं कि Heartbeat आई ही नहीं है। तो इसलिए या तो आप खूब सारा पानी पी के अपना अल्ट्रासाउंड करवाने जाइए और या तो बेटर है, सबसे बेटर है कि आप ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड करवाइए। जब आप धड़कन चेक करने के लिए जा रहे हैं तो ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड करवाइए, क्योंकि उसमें डायरेक्ट आपके वेजाइना के थ्रू यूट्रस में डॉक्टर चेक करते हैं, उसमें Heartbeat भी पता चल जाती है और बच्चे की पूरी पूरा बच्चा ट्रैक हो जाता है, बच्चे का सैक भी कितना बड़ा बना है, बच्चा कितना बड़ा हुआ है, उसमें Heartbeat आ गई है, सब कुछ उसमें बढ़िया दिखता है एकदम। तो आप ये चीज़ ज़रूर करिए। और नेक्स्ट टिप ये है कि जब डॉक्टर आपको कोई निगेटिव बात बोल रहा है, अगर आप एक डॉक्टर की बातों से सेटिस्फाइड नहीं हो रहे हैं, अगर आपको कुछ लग रहा है कि नहीं डॉक्टर आपको कुछ बातें सही से नहीं समझा रहा है, या फिर कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको समझानी चाहिए उसे, जो आप पूछ रहे हैं लेकिन उसका जवाब वो सही से नहीं दे रहे हैं, आप सेटिस्फाइड नहीं हो पा रहे हैं, तो आप सिर्फ एक डॉक्टर के भरोसे कोई भी स्टेप मत उठाइए। अगर आपकी प्रेगनेंसी को सिर्फ सात वीक हुआ है, साढ़े सात वीक हुए और डॉक्टर कह रहे हैं आप अबॉर्ट करवा लो, तो ऐसा मत करिए। आपके पास नौ, साढ़े नौ, दस वीक तक का टाइम होता है कि आप वेट कर सकते हैं। कुछ अच्छे डॉक्टर्स होते हैं जो कि मेडिसिन देते हैं कि Heartbeat आ जाए, या फिर अगर बच्चे की ग्रोथ रुकी हुई है तो बच्चे का डेवलपमेंट होने लगे, ग्रोथ होने लगे। अगर एक बार बच्चे की Heartbeat आ कर के चली गई है तब तो उसमें कुछ नहीं किया जा सकता, क्योंकि Heartbeat आई थी चली गई है तो उसमें कुछ नहीं हो सकता, वो नेचुरल था। लेकिन अभी Heartbeat नहीं आई है तो जो कुछ अच्छे डॉक्टर्स होते हैं वो मेडिसिन देते हैं कि बच्चे की ग्रोथ अगर रुक गई है तो ग्रोथ हो जाए, अगर बच्चा सिकुड़ गया है, छोटा सा है तो उसमें थोड़ा डेवलपमेंट हो जाए। कुछ डॉक्टर्स देते हैं कि Heartbeat आने के लिए भी वो मेडिसिन देते हैं। तो आप इस बारे में अपने डॉक्टर से बात करिए, उनसे पूछिए कि क्या ऐसा हो सकता है, कोई मेडिसिन है जिससे कि हम खाएं तो मेरे बच्चे की ग्रोथ हो जाए, Heartbeat आ जाए। अगर कोई डॉक्टर कह रहा है कि सात वीक है आपकी प्रेगनेंसी को, आठ वीक है और आप जाओ बस जा कर के अबॉर्ट करवा लो, डीएनसी करा लो, तो ऐसा मत करिए। आप दूसरे डॉक्टर से भी सलाह लीजिए, तीसरे डॉक्टर से भी सलाह लीजिए। आपकी प्रेगनेंसी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो कुछ भी नहीं है। तो जब आपको सारे डॉक्टर्स की बातें एक ही जैसी लग रही हैं तो फिर आप कोई स्टेप उठाइए, सिर्फ एक डॉक्टर की बात में आकर के कोई भी स्टेप मत उठाइए।
मैंने भी अपनी प्रेगनेंसी में, जैसा कि मैं आपसे कहती हूँ कि मैं भी अपने आप एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती हूँ, तो मैं भी, मैंने अपनी प्रेगनेंसी के शुरुआती जो थ्री मंथ थे मैंने उसमें पेल्विक अल्ट्रासाउंड करवाया था, टीवीएस करवाया था, मैंने ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड करवाया था। मैं, मेरे बच्चे की धड़कन भी मेरे ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड के थ्रू देखी गई थी। मेरी जो गायनोकोलॉजिस्ट थी वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी। उन्होंने मेरा एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड नहीं किया क्योंकि उन्होंने कहा कि अभी बच्चा बहुत छोटा है, शुरुआत है प्रेगनेंसी की, तो बहुत अच्छे से एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड में कुछ नहीं समझ में आता है। तो उन्होंने मेरा शुरुआत के तीन महीने तक मेरा ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड करके उन्होंने वो मेरा चेक करती थी, बच्चे की कंडीशन ट्रैक करती थी, बच्चे की धड़कन भी ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड के थ्रू ही वो दिखाती थी। इसके अलावा अगर मुझे कभी भी कोई भी डाउट होता था तो मैं उनसे डायरेक्टली सारे क्वेश्चन पूछती थी, वो हर क्वेश्चन का रिप्लाई करती थी। तो मैं आप लोगों से भी यही कहना चाहूँगी कि अगर आपको किसी तरह की स्पॉटिंग हो रही है, अगर आपकी प्रेगनेंसी की शुरुआत है, या फिर बच्चे की Heartbeat नहीं आ रही, बच्चे की ग्रोथ नहीं हो रही है, या आपको किसी चीज़ की कोई भी आपको समस्या समझ में आ रही है और आपको उसका आंसर नहीं मिल रहा, तो आप डायरेक्टली अपने डॉक्टर से पूछिए। अगर वो सही से जवाब नहीं देते हैं तो आपके पास और भी ऑप्शन होते हैं, आप किसी और अच्छे गायनेकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करिए और अपनी प्रेगनेंसी को अगर आप सेफ़ रखने की कोशिश कर सकते हैं तो जब तक कर सकते हैं तब तक करिए। बाकी ऊपर वाले की मर्ज़ी होती है, जैसा वो चाहते हैं वैसा ही होता है। तो ये थी ज़रूरी सलाह जो कि मैंने आपको दी। आपको प्राणायाम है जो कि शुरू से ही शुरू कर देना है, आपको फॉलिक एसिड है जो कि शुरू से ही प्रेग्नेंट होते ही प्रेगनेंसी के इवन प्रेग्नेंट होने के लिए भी आप फॉलिक एसिड खाएं, प्रेग्नेंट हो जाते हैं उसके बाद भी आप फॉलिक एसिड खाएं, बच्चे की Heartbeat के लिए, बच्चे की ग्रोथ के लिए। जब अल्ट्रासाउंड कराने जा रहे हैं तो टीवीएस करवाएं शुरुआत में, उससे ज़्यादा क्लियर होता है कि बच्चे की Heartbeat आ जाएगी कि नहीं आएगी, या अभी कितना टाइम है आने में। अगर आ गई है तो वो भी टीवीएस में बहुत अच्छे से पता चल जाता है। और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें मेडिसिन के बारे में, बच्चे की ग्रोथ नहीं है तो मेडिसिन लें उसके लिए, बच्चे की Heartbeat के लिए भी कुछ डॉक्टर्स मेडिसिन देते हैं कि शायद उससे बच्चे की Heartbeat आ जाए। तो ये सारे पॉइंट्स ऑफ व्यू जो हैं डॉक्टर से अपने क्लियर करिए, बगैर इधर उधर पूछने की बजाय आप अपने डॉक्टर से सीधे बात करिए। तो ये थी जो ज़रूरी सलाह जो कि मैंने भी अपनी प्रेगनेंसी में फ़ॉलो की थी और जो कि मैंने भी आपको ये टिप दी है, आप भी इसे ज़रूर फॉलो करें, आपको इसका बहुत फ़ायदा मिलेगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई और ज़रूरी जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy.